इजी टू डिजैन में आपका स्वागत है, आज हम सीखेंगे फेस फिलिट क्या होता है और इसे कैसे योज करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, वेरियवल फिलिट 3 पे राइट किलिक करें और इसे डिलिट कीजिए, फ्यूचर्स पे किलिक करें, यहां पे फिलिट कमांड का आइकन दिया गया है, इसके नीचे एक एरो है, इस पे किलिक करें और फिलिट पे किलिक करें, फिलिट टाइप में सलक्ट कीजिए, फेस फिलिट और आइटम्स टू फिलिट वाले बॉक्स में किलिक करें, यहां पे आपको एक फेस सलक्ट करने होंगे, और दूसरा इस में आपको दूसरा it select करने हुगए उपर वाले box में किलिक करें और select किजिए face तो हम यह face select करेंगे अब नीचे वाली box में click करें और select किजिए face तो हम यह face select करेंगे यहां पे face filter का preview दिखाई दे रहा है आप चाहें तो यह face भी select कर सकते हैं यह face भी select कर सकते हैं और यह face भी select कर सकते हैं और इसे नीचे की तरफ drag कीजिए और फिलिट का radius आप अपने requirement के हिसाब से input कीजिए हम यहां पे 6 mm एंटर करेंगे और इसे profile में circular रहने दीजिए और ok कीजिए तो यह देखिए selected face भी फिलिट अपलाई हो गया बहुत असान है अब practice करते रहें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद